हाय एवरीवन, स्वागत है एक और नए वीडियो पर। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं lab audio चार चैनल पावर एम्पलीफायर के बारे में, जो कि ये एम्पलीफायर आठ टॉप और आठ डुअल बेस को चलाने के लिए काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर है। जो कि बहुत सारे भाई लोग ऐसा ही कमेंट कर रहे थे कि हमें एक चार चैनल का बहुत ही हेवी वाटेज का एम्पलीफायर चाहिए ताकि उस पर हम हेवी से हेवी वाटेज का आठ टॉप चला सके। तो गाइस यार आप लोगों के लिए एम्पलीफायर काफ़ी बेस्ट है, जो कि lab audio से देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर के बारे में सारा कुछ डिटेल आप लोग को इस वीडियो में मालूम चलेगा कि कैसे आप लोग को इस पर टॉप चलाना है, कितने वाटेज का टॉप चलाएंगे और कितने वाटेज का आप लोग आठ इस पर बेस चला सकते हैं ताकि आप लोग को साउंड क्वालिटी सुपर सुनने को मिल सके। साथ ही गाइस इस एम्पलीफायर का कितना प्राइस देखने को मिल जाएगा मार्केट में, ये एम्पलीफायर हमारे लिए लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, सारा कुछ डिटेल आप लोग को इसी वीडियो में मालूम चलेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं P S Dj vlog number one. अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका यूजर आईडी आप लोग को स्क्रीन पर शो हो जाएगा या उसका लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वहां पर भी मैं एक्टिव रहता हूं। आप लोग के मन में जो भी साउंड सिस्टम से रिलेटिव सवाल है तो वहां पर भी आप लोग डीएम करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस यहाँ पर हम बात करने वाले हैं labs audio four channel power amplifier के बारे में, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को डी एक्स एट क्यू देखने को मिलेगा। गाइस यार इस एम्पलीफायर का फ्रंट पैनल आप लोग को कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा, जो कि इसके फ्रंट पैनल पर भी आप लोग को लैब्स ऑडियो का ब्रांडिंग मेंशन किया गया। और गाइस यहाँ पर आप लोग को D X eight Q model number भी मेंशन किया गया। दोनों टाइप आप लोग को ग्रिल जाली देखने को मिलेगा, जो कि इस ग्रिल होल के माध्यम से इसमें एयर वेंटिलेशन आता जाता रहेगा ताकि आपका एम्पलीफायर इजीली हीट प्रोटेक्शन से बच सके और लॉन्ग टाइम तक आप लोग इसे ऑपरेट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। गाइस यार ये चार चैनल का एम्पलीफायर है, जो कि आप लोग को चार वॉल्यूम नॉब देखने को मिल जाएगा, जो कि channel A, channel B, channel C, channel D तक आप लोग को देखने को मिल जाएगा, जो कि चारों चैनल के लिए आप लोग को सिग्नल और प्रोटेक्शन और क्लिप का भी डिटेल आप लोग को लेड इंडिकेट के द्वारा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यार इसका फ्रंट पैनल आप लोग को कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। बात करते हैं इसके बैक पैनल पे, तो इसके बैक पैनल पर भी आप लोग को चार इनपुट करने के लिए एक्सएलआर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। और गाइस यहाँ पर आप लोग को चार आउटपुट लेने के लिए स्पीकर कनेक्शन के लिए स्पीकर का आउटपुट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग को ऊपर साइड में लंबा सा ग्रिल जाली देखने को मिल जाएगा, जो कि अंदर साइड में आप लोग को इसका हीट सीन दिखेगा। तो गाइस यार इसके अंदर फैन लगा है, जो कि चार फैन लगा है, तो चारों फैन काफ़ी तेज़ तरीके से काम करता है इस एम्पलीफायर को कूलिंग करने में। तो गाइस यार इसका बैक पैनल भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल सा है। गाइस यार बात करते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट के बारे में। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का पावर आउटपुट आप लोग को टू एम पे चौबीस सौ वाटेज चारों चैनल पे देखने को मिल जाएगा और फोर एम पे दो हज़ार वाटेज चारों चैनल पे देखने को मिल जाएगा और एट एम पे बारह सौ पचास वाटेज चारों चैनल पे देखने को मिलेगा।
इसके ब्रिज मोड पावर आउटपुट के बारे में बात करेंगे, एट ओम पे चार हज़ार वाटेज ये दो चैनल पर निकाल कर देगा, जो कि चैनल ए और चैनल सी पे वर्क करेगा। और गाइस इसका फोर ओम पे वाटेज अड़तालीस सौ वाटेज देखने को मिलेगा, जो कि चैनल ए और चैनल सी पर ही काम करेगा। इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को पाँच हर्ट्ज से तीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेस्ट है। इसका ऑपरेटिंग वोल्टेज आप लोग को दो सौ बीस वोल्ट से दो सौ चालीस वोल्ट के बीच से इसमें पावर देकर इसे ऑपरेट कर सकते हैं। दो सौ चालीस वोल्ट से जैसे ही इसमें पावर दीजिएगा तो आपका एम्पलीफायर काम नहीं करेगा, इजीली कट हो जाएगा। तो गाइस यार ये फीचर काफ़ी बेस्ट है। बहुत सारे एम्पलीफायर में ऐसा होता है कि उसमें पावर ज़्यादा जाने पर एम्पलीफायर के अंदर प्रॉब्लम हो जाता है, लेकिन गाइस इस एम्पलीफायर के अंदर बहुत सारा फीचर ऐसा दिया गया है कि आप लोग इसमें पावर ऐसा कुछ ज़्यादा दीजिएगा या आप लोग का वोल्टेज कभी ज़्यादा हो जाता है तो आपका एम्पलीफायर इजीली सेफ रहेगा, कट हो जाएगा इसका पावर, बिल्कुल ही आपका एम्पलीफायर जलने का चांस नहीं रहेगा। इस एम्पलीफायर का डंपिंग फैक्टर कहीं पर भी कंपनी नहीं मेंशन किया है और इस एम्पलीफायर का कौन सा क्लास का ये भी कंपनी कहीं पर भी मेंशन नहीं किया है। इसके नेट वेट के बारे में बात करेंगे तो इसका नेट वेट आप लोग को पंद्रह के जी देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा ये लाइट वेट एम्पलीफायर हो जाता है। तो गाइस यार आप लोग समझ सकते हैं कि केवल मात्र पंद्रह के जी का वजन का चार चैनल का एम्पलीफायर है, जो कि आप लोग इस पर हेवी से हेवी वाटेज का टॉप या बेस स्पीकर चला सकते हैं और सुपर साउंड क्वालिटी मिल जाएगा। गाइस यार इसका डंपिंग फैक्टर कंपनी मेंशन नहीं की है तो आप लोग ये मत समझना कि ये एम्पलीफायर बेकार है। ये एम्पलीफायर बिल्कुल सही है, आप लोग इस पर बेस भी चला सकते हैं, टॉप भी चला सकते हैं। ये नया टेक्नोलॉजी से बना हुआ एम्पलीफायर है जो कि लैब्स आडियो से देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ये बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर है। बहुत सारे डीजे वाले भाई लोग इस एम्पलीफायर को यूज भी करते हैं। चलिए गाइस बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के लोड कैलकुलेशन के बारे में। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का लोड कैलकुलेशन टू ओम पे बात करेंगे तो टू ओम पे जो एम्पलीफायर है चौबीस सौ वाटेज चारों चैनल पे निकाल कर दे रहा है। तो टू ओम पे आप लोग टॉप चला सकते हैं, एक चैनल पे दो टॉप। तो टॉप का वाटेज आप लोग को हज़ार से बारह सौ वाटेज के बीच का होना चाहिए, जिसका इम्पिडेंस फोर ओम रहेगा। तो मान के चलिए जब हम एक चैनल पे दो टॉप को चलाएंगे तो दोनों टॉप को जब हम पैरेलल कनेक्शन करेंगे तो डायरेक्ट फोर ओम से हो जाएगा टू ओम और उसका वाटेज मान के चलिए अगर हम बारह सौ वाटेज का टॉप लेते हैं तो चौबीस सौ वाटेज हो जाएगा, या हज़ार वाटेज का टॉप लेते हैं तो दो हज़ार वाटेज का हो जाएगा। यानी मैक्सिमम आप लोग हज़ार से बारह सौ वाटेज के बीच का टॉप इस पर रन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइस यार इतने वाटेज का टॉप आप लोग इस वाले एम्पलीफायर पे आठ टॉप को इजीली चला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, चौबीसों घंटा रन कर सकते हैं, सुपर साउंड क्वालिटी मिलेगा, आपके एम्पलीफायर में भी प्रॉब्लम नहीं होगा और नहीं आपके स्पीकर में भी प्रॉब्लम होगा। गाइस यार बात करते हैं फोरम के बारे में। तो गाइस यार फोरम पे मेरा जो एम्पलीफायर है दो हज़ार वाटेज चारों चैनल पे निकाल कर देता है। तो फोरम पे बेस भी चला सकते हैं, डुअल बेस, सिंगल बेस और टॉप भी चला सकते हैं। तो अगर गाइस हम डुअल बेस चलाना चाहेंगे एक चैनल पे तो 2000 वाटेज का आप लोग का डुअल बेस ले लेना है, जो कि फोरम इम्पिडेंस करेगा। तो एक चैनल पे एक डुअल बेस इजीली कनेक्ट हो जाएगा, तो चारों चैनल पे चार डुअल बेस 2000 वाटेज का चल जाएगा। यहीं पे गाइस अगर हमारे पास सिंगल बेस है तो सिंगल बेस हज़ार वाटेज का होना चाहिए, जो कि एक चैनल पे दो सिंगल बेस चलेगा, एट ओम इम्पिडेंस का रहेगा तो दोनों पैरेलल में कनेक्शन होगा तो एट ओम से डायरेक्ट वो बन जाएगा फोर ओम और उसका वाटेज हज़ार हज़ार दो हज़ार वाटेज हो जाएगा। तो अगर आपके पास सिंगल बेस हज़ार वाटेज का है तो आप लोग इस पर आठ सिंगल बेस इजीली चला सकते हैं हज़ार हज़ार वाटेज का, जो कि एक चैनल पे दो सिंगल बेस चल जाएगा। अब गाइस हम बात करते हैं कि टॉप अगर हम फोरम पे चलाना चाहेंगे तो कैसे चलेगा। तो गाइस सर फोरम पे अगर आप लोग टॉप चलाना चाहेंगे तो सत्रह सौ वाटेज से उन्नीस सौ वाटेज के बीच का आप लोग का टॉप होना चाहिए। दो हज़ार वाटेज का भी टॉप रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, जो कि एक चैनल पे एक टॉप लगा दीजिएगा तो वैसे ही चारों चैनल पे चार टॉप चलेगा, फोर ओम इम्पिडेंस पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो I hope कि आप लोग फोरम पे बेस चलाना और सिंगल बेस चलाना और टॉप का कनेक्शन करना इजीली समझ गए होंगे कि कैसे ऑपरेट किया जाता है। गाइस सर बात करते हैं कि अगर हम एट ओम पे ऑपरेट करेंगे तो कितना इस पे चलेगा। तो गाइस सर एट ओम पे मेरा जो एम्पलीफायर है बारह सौ पचास वाटेज चारों चैनल पे निकाल कर दे देगा। तो एट ओम पे ऑपरेट करने के लिए आप लोग का ऑप्शन बचता है, या तो आप लोग मॉनिटर ऑपरेट कर सकते हैं या गाइस आप लोग सिंगल बेस ऑपरेट कर सकते हैं। तो सिंगल बेस अगर आप लोग इस पे चलाना चाहेंगे तो आप लोग के पास हज़ार वाटेज या बारह सौ वाटेज का सिंगल बेस होना चाहिए। इजीली आप लोग एक चैनल पे एक सिंगल बेस लगा देंगे, जो कि एक स्पीकर का इम्पिडेंस एट ओम होता है, जो कि सिंगल बेस के अंदर एक ही स्पीकर फिट होता है। आप लोग इजीली चला सकते हैं हज़ार से बारह सौ वाटेज के बीच का सिंगल बेस, चारों चैनल पे चार सिंगल बेस चल जाएगा, बारह सौ वाटेज का हो या हज़ार वाटेज का हो, सुपर आप लोग को पंच और वाइब्रेशन मिल जाएगा। तो गाइस यार इस टाइप से आप लोग इस वाले एम्पलीफायर पे कनेक्शन करके इजीली चला सकते हैं। अब गाइस हम बात करते हैं कि क्या इस एम्पलीफायर को ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। तो गाइस यार इसका प्राइस भी मैटर करेगा कि इस एम्पलीफायर का कितना प्राइस हमें देखने को मिलेगा। तो गाइस यार बात करते हैं इस एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को पंचानवे हज़ार से एक लाख तक के बीच का देखने को मिल जाएगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में आप लोग चार Channel Ka Amplifier छियानवे सौ वाटेज का आप लोग ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप लोग इस एम्पलीफायर को लेकर इस पर आठ टॉप या आठ सिंगल बेस भी चला सकते हैं, जो कि सुपर आप लोग को पंच और वाइब्रेशन मिल जाएगा। अब गाइस हम बात करते हैं कि इस एम्पलीफायर को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो गाइस यार अगर आप लोग को इस एम्पलीफायर का ज़रूरत है इस टाइप का आठ टॉप चलाने के लिए या आप लोग को आठ बेस चलाने के लिए, तो आप लोग इस एम्पलीफायर को ले सकते हैं, जो कि लैब्स आइडियो कंपनी का काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का कोई भी प्रोडक्ट होता है, जो कि बहुत सारे साउंड सिस्टम चलाने वाले भाई लोग इस टाइप के एम्पलीफायर का यूज करते हैं, जो कि लैब्स आइडियो का भी एम्पलीफायर यूज करते हैं। तो गाइस यार अगर आप लोग इस टाइप के एम्पलीफायर लेने में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप लोग ले सकते हैं। बाकी गाइस ये एम्पलीफायर कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। इस एम्पलीफायर के अंदर क्या कमी है आप लोग को लगता है तो आप लोग नीचे कमेंट में जरूर अपना राय कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों आप लोग के मन में कोई भी साउंड सिस्टम से रिलेटिव सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम करके पूछ सकते हैं, जिसका रिप्लाई आप लोग को अगले वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग नए टॉपिक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।